नमस्कार मैं संगीता जाभी दर्शकों को बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज हमारे साथ खास मैमार मौजूद है बाबुनन्द प्रसाद जी जो टीमसी के वरिष्ट नेता है उनका जीवन काफी संगर्ज में रहा आए उन से जानते हैं कि उन्होंने अपने संगर्ज के शुरुआत कहां से की और वो बस्पा से टीमसी में कैसे आये क्योंकि पहले वो बस्पा में थे बाबुनन्द प्रसाद जी आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है तो सर बताईए कि आपको पहले तो बस्पा में थे तो बस्पा से टीमसी में आने का आपका सफर किसे सबसे पहले संगीता जहाजी, आपको बहुत बहुत दन्यवार, आपका अच्छे नहीं पोड़ी मेरा जीवन का सुरुवात जो है, ये बहुत महत्पूर सुरुवात हुए हम ने एक छोटे ग्राम में जन्न लिया, 5 तिन 1976 के मेरा जन्न में हुआ और मैं अपने ग्राम से ही अपने सिच्छा दिच्छा का सुरुवात की मैंने 5 कलास तक पढ़ाई किया डारीडी ग्राम से, इसके बाद मैं हमने आज का पढ़ाई कम्प्लिट किया सुमर्सा मेडिल स्कूल से और हमने तेंथ का पढ़ाई स्टार्ट किया मजियाओं और स्कूल से, जो कि बोज़फूर दियार में पढ़ता है और हमने 1993 में हमने बोट पास किया और मगद बिस्यु भी दाले जग जिवन का लेजे मेरा डिविशन हुआ आरा में और हमने पढ़ाई किया वहां से हमारा जिवन का सफर बहुत कठी दहा हम आज के जवाने में देख रहे हैं लोगों को तो माना पांच साल को होते हैं उनको अजार और का भून जूता यह पोद बरगार की उनको तो मिलने लगता है हम लोग और हम प्रस्ना अपने जीवन में हमने आठ कलास्तर कम एक चपल भी नहीं पाना है क्योंकि हम एक सदारन परिवार से जन्में और हमारे पीछे मेरे भाई बहान लोगी थे तो चलिए गारजियन का जैसा था वह फूरा की हैं हम लोग पढ़ा cadence से किया है और कि अने रहित हैुक है डिकति हके हो समतानवे में हमने कि पौश्चिम बंगाल में आंदे हम आप उस्चेश मोरा सफर किया है थे जंदा एस्प्रेस हमने समें हमने आया आँ आकर घर के यहां से हिंदुस्तान गिलास पैटी जो कि रिशार पड़ता है उबली में हमने वहां से कंटेक्टरी करने उपर ही हमको मिला इक रिशक से आपका जो ब्योसाई बने तक का जो सफन यह आपने कैसे कुला किया अभी आजासा की सुन्ने में आता है कि आपको तहले प्रिशक थे बफ़त छोटे से एक प्रिशक से आप उतनी बड़े ब्योसाई बने हैं आपका आपके अच्छा मक्नब काम भी ज़ता है लगाता है तो यह सफर आपका कैसा देखिए हमने कंटेक्टरी से नोगरी चालू कि आपके मुद्धे बहा रहा हूं और हम लोग को बहुत कम पैसा सेलरी था कितना था नो सब्सक्राइब नो सब्सक्राइब काम लिए इसके बाद में दूचार साल बाद हमने पटी घोस एक यूनियन का प्रिश्डेंट थे जो कि उनको लोग जानते हैं मैं उनका इंदुस् इसके वाद में 2009 में हमने मार्च अठाइस तारी को अपने गिलास पटी चापना नाता तोड़ लिया और हमने रिजाइन लेटर दे दिया त्यूकि हमने वर्कर के लिए बहुत लड़ा बहुत कुछ किया त्यू हमें कुछ असूदा है कारण हमने रिजाइन भी मार दिया अर्म नोकली से और हमने अपने विजनेस चालो किया बहुत छोटे माने फूंजी से दस विस पचास जर ता मने बिजनेस चालो किया और हमारे पास एक रूटी भशाइगी लाख करती थी जिसे हम घूरते थे और मेरा बिजनेस बढ़िया चला और हम दूजार चोग्द से मेरा ठीक है बाहले से मैं नोगरी छोड़ गई मैं खूस हूँ अपने बिजनेस अभी खूस हूँ अपने कमाये हुए पैसा से गरीबों तक मैं जब ही दरकार पड़ता है तो उसी मेंसे कंबल दे दिया किसी साधी में सायोग कर दिया मैं उतना यह नहीं हूँ लेखिट मैं जितना में हूँ मैं राजनितिक में आने का प्रावत है देखिए राजनितिक में एक आने का मेरा अन्भो जो है राजनितिक में आने का जो मेरा अन्भो है जरूर मैं आपका सवालों का मैं जवाब तुनगा राजनीतिक में जैसे मेरा कदम आया तो सबसे पहले माई आपसे बता दोओं आप कुछे बासपा में जाने है कि पहले सिंगूर में जो 26 दिन जो अंदोलन हुआ 27 दिन दुवा जे एच्छोय में वह जो अच्छो में हुआ था अंदोलन दुए उसमें हमने दीदी के साथ खड़ा था उसमें हमलों का उमर का भी छोड़ था मने ईवा थे किन्तो मने उतना अनुमव नहीं था अमलों जा दे थे खिचड़ी खा दे थे मंज के सामें दुरगापूर एक्सप्रेस वे पे और पूलिस लाखिया जला दे थी उदर असुगाइस का फाइरीम होता था उसमलों बैठे रहते थे और दीदी ने बहुत संहर्ज दिया दीदी साथम पे सुरू में टीमसी में थे कारण क्या हुआ कि दीश तो मेरा कोई डिरेक्ट मेरा लीग था नहीं और हमें वहां पहुचने में अपने आपको असमार्त रहा मैं नहीं पहुच पाया तो कुछ दिन के बाद में हमें बास्पा से हमें यहां का प्रवारी बंगाल के पडवारी थे राजा राम शुदी हों घ्र हमकों बा तो इसमाज पार्टी का प्रदेश महासची बना और देखिए बस्पा में रहकर हमें माने फुला सांस नहीं ले पा रहा थी असकष्ट बाते ही इसमाज पार्टी में रहकर मैं फुला सांस नहीं ले रहा थी लेकिन जैसे हमें टीमसी में गया हम खुले असमान में सांस ले रहा हैं और अमने तिर्नूर होंस नहीं जोइनिंग किया चार मंत्रियों के बीच में साधन पांटेज थे अरूप इस्वास दीते अनुमर खान भी थे जोन कलकाता जोन का सीगेटी थे और अमारे गंडमाने नेता थे सुनद्रद बक्सी थे यहां का अपसी मंगल प्रदेश सध्याप्च अभिषेक दाके नेत्रूत दिदी के नेते आधेस पर अमारा हैट टीम सी पाटी में हमने ज्वेइनिंग किया और की तीम सी पार्टी में ज्वे राजनीती से अलग समाज के लिए तो जरूर जो करना हुआ करें में आम राजनीती से हाथ के समाज के लिए करते हैं जैसे किसी को शादी भियामे कुछे रविदान करना, परेंसे सभी घ्रवस्ता करवा करते हैं, यह ज्लोगड़ॉन था, हमने हजार लोगों चावल बाटा, एक बाटा, उस रणी टीमसी में नहीं था. आप इतना समाजी कारी करते हैं, फिर भी किसे भी मेडिया फिल्ड में आपकी चर्चा फिल्ड में जाना चाहता नहीं था कि हमें बोलते थे भोग लोग कि आप एक बरतर मीडिया फिल्ड में बैठेंगे और आपके चर्चा फिल्ड में नहीं हुख्ट और समय आगा तो बैठेंगे तो अगर आप लोग आये यह आपके साथ प्रत्म बार में इडिया फिल्म बैठ रहा हैं ऐसे मैंने डिवेट में आपके साथ इंट्रिव आप प्रत्वम बार मेरा ले रहा हैं, आपके साथ इंट्रिव लेने के लिए हमने बार में नहीं कर दिया हैं, लेकिन वक्त आगे आए कि हमें, अगर आप लोग आए हैं, मीडिया तस बार आए घूंते हैं, तो अच्छा नहीं लगा, सोचे कि आज साथ बाएट के हम चार्चा खरी लेते हैं, आज मोखी मांत्री मम्ताव एनर्जी का जैन्म देखिए, सबसे पहले तो दीदी को जहन दिन का बहुत-बहुत भेर सुभकमना है, और दीदी का हम्रे घायों लंबा हो, और हमारे मम्ता देदी को बहुत-बहुत सुभकमना हम, हम लोग छोटे पाटी का सिपाही है, छोटे उनका करता है, छोटे उनका भाई है, हम लोग दीदी को अपना बहुत-बहुत धनबाद दते हैं, दीदी का मेरा लंबा आयो हो, और दीदी हमेशा समाज के लिए और समाज के लिए हमेशा प्रेंट राती है, और दीदी का उम अब भविष में क्या बढ़ना साथ है कि देखिए भविष के बाद तो ऐसा है कि हम एक साधारन एक सिपाही के तौर पर हमें TNC में हम अपने आपको एक साधारन ओवरकट समझ के हमने पाटी करता हूं मैं अपने आपको कोई बड़ा लीडर नहीं समझता कि देदी का नित्रूत में हम लोग काम करते हैं और देदी का जो असिर्वाद होगा पाटी का जो निर्ने होगा उसको माता नीचे करके हम उसको सिर्कार करेंगे और आगे फिर देखिए क्या होता है तो वक तो समय को हिसा करते हुए आगे बढ़ना चाहते हैं और भविसे में राजनेती में एक अच्छा जगह बनाना चाहते हैं और साथ ही उन्होंने बहुत सारे सामाजी कार्य भी किये हैं जिसको वो अभी तक उर्या के द्वारा कभी लाने का कोशिस नहीं के लेकिन आज उन्हीं ये मौका मि है संगी बच्चा